बरेली में अवयद पữaटाका फेक्टरी में हुए विसपोड का SIEM योगी ने संग्यान लिया मामले बेर दो इन्स्पेक्टर्स समेट चार पुलिस oturे बरेली में वैद पताका फेक्टरी में विस्पोर्ट से दहला गाओ, हाथसे में बच्चे समेर, तीन लोगों की मौत हुए, पांच घाए लोग अस्पटाल पहुच रहे हैं गाजियवाद में चुएन स्नेचर से पुलिस की मुटभेड हुई भाग रहे बदमाशों के पैर में लगी गोली अस्पताल में कराये गाए गाए उत्रप्रदेश के अलिगण में पुलिस और गौत असकर के बीच मुटभेड हुगई गोली लगने से शातिर गौत असकर घायल है अव्यद असलाहा कार्टू समेट गौकशी से संबंदित सामान बरामत हुए है उत्रप्रदेश के सोन भदर सहरान करने वाला वीडियो आया सामने दवंगों ने एक यूवक को पीट पीट करके किया लहू लोहान यूवक को पीटने के बाद दवंगों ने चेहरे पर किया योरें पुलिस ने एक आरोपी को धर्दब उचा मद्रदेश के इन दौर में घर में लगी भीशुन आग बकान में आग लगने से यूवक की मौत हुए चार्ड लोगों का रेस्क्यू किया गया पुलिस मामने की जाज कर रही है बैंगलूरू में चलती बस में यूवक ने कंडेक्टर पर किया चाकू से हमला यात्तियों में मची अफरा तफरी पुलिस ने हमला वर को किया ग्रफतार दिली में कोकिन की अब तक की सबसे बड़ी खेब बरामत की गई है पुलिस ने बरामत की है पांच करोर से जाधा की कोकिन पुलिस ने चार तसकरों को किया है ग्रफतार दिली में ज्रक्स की बड़ी खेब बरामत जौनपूर में आदमखोर भेडिये का आतंक देखने को मिला घर के बाहर चारपाई पस्तो रही महला पर भेडिये ने किया हमला महला की उमली काती करी जगे चोटे है लकिमपुर्खेरे में नहीं थम रहा बाग का आतंक बिती देर रात फिर सड़क पर दिखा बाग कार के सामने निकला बाग कार सवारों ने बचा बनाया वीजिए बहराईच में पिंजरे में कैद हुआ आदम खोर तेंद हुआ एक हफते से ग्रामी रूम में बनी हुई ती दह्षरत तेंदुए ने अब तक पाच लोगों पर किया था हमला दिली में अपराधियों के होस्ते बुलंद है नरेला इलाके में की ताबर तोड़ फारिंग सिस्रवी कैमरे में हमलावर कैद हुए हैं तलाश में रुकरी हैं पॉलिस मिडलीस इस समय जौला मुखी बना हुआ है जो अपने चलम पर हो किसी भी समय फट सकता है और इसका फटना बेहद हानिका रखो सकता है बिल्कुल देखे जौला मुखी फटा तो माली जी की महा विनाश होगा क्योंकि अगर दो शक्तियां आपस में टकराती है इसके बाद क्या नतीजा होगा या आप इसका अंदाजा खुद लगा सकते हैं लेकिन अगर दो महा शक्तियों का टकरा होगा तो समझ लिजिए कि जो ये युद्ध है वो प्रमानी युद्ध में तब्दील हो सकता है रिपॉर्ट देखे इसराइल पर इरान की बंवर्शा तेल अवीब जिए टेहरानों और युएं तक चर्चा अबादा एसराइल को अमेरिका का साथ नेतना हूँ नहीं सुनेंगे किसी की बार आतंग के खिलाब विस्टाइल की जंग अब ऐसे मोड पर आगई है जहां से विश्यु युद्ध की शुरुवात सर्फ एक नाजुक दोर पड़ी की है हालात इतने गंभीर है कि आनन पानन में यूयन को अपने यहां बैठक बुलानी पड़ी और इस बात पर जोर देना पड़ा कि अब मिडिलीस्ट में जंग याग को धदकने से रोकना ही होगा वरना मिडिलीस्ट इस आग की दुनिया में भस्म हो जाएगा इरान के मिसाइल एटेक ने तो जैसे इसराइल को वो मौका दे दिया जिसका वो इंतजार कर रहा था वो मौका जहां वो अब सीध है इरान के सुप्रिम लीडर आयादुल्ला अली खामिनई को निशाने पर लिगा इसराइल के सुरक्षा कैबिनेट ने इरान के समले का जवाब देने का मन पना लिया है कैबिनेट ने तैं किया है कि वो अमेरिका के साथ समन्नवे बैचक के बाद अगली रणनीति पर फैसला करेगा माना जो रहा है कि इस्राइल इरान में रणनीतिक स्थलो को अब निशाना बनाना चाहता है यहुदी धर्म के नए सार रोश थशाना पर हुए इस समले के बाद खुद इस्राइल के पियम बेंजामिन नित्नयाहू गुस्से में है पुदवार को अपने देश को नए साल की बदाईयां देने के साथ ही उन्होंने एक खास संदेश भी दिया और अपने लोगों से कहा कि यह साल पून विजय का है अब इस्राइल की धमकी के बाद इरान के सुप्रिम लीडर भी अपनी दाकत दिखाने के तयारी कर रहे हैं ताकि कोई ये ना समझे कि वो इस्राइली हमले से डर कर किसी पंकर में छिपे है बताया ज़ा रहा है कि इरान के सुप्रिम लीडर खुद जुमे के दिन होने वाली नमाज की अगवाई करेंगे अब मिडिलीस्ट में जंग धदक्ती आग पर रूस ने मिडिलीस्ट के स्थती को लेकर चिंता जताई इरान के हमले के बाद क्रेमलिन के प्रवक्ता तमिस्त्री पेशकों ने इस्राइल की निंदा की और कहा कि मिडिलीस्ट में हाला तब लंबे समय से अशंकित शेत्रिय युद्ध के करीब पहुच गया है इरान के हमले के बाद इस्राइल ने पलटवार करने का फ्रस्ला किया और ये पलटवार इरान के लिए खातक भी हो सकता है खास कर नस्रला की मौत के बाद इरान के सुप्रेम लीडर खामिनेई इस्राइल की ताकत समझ चुके है प्यूरोरिपो, प्यूर्पब्लिक भारा